नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KAIVALYA ACADEMY पर। देखिए हमारा जो है उद्देशिका वाला चैप्टर चल रहा था, जिसमें अभी तक हमने 11 प्रश्नों को लेकर के बात कर ली थी। ये हमारा जो है लेक्चर 5 का ही पार्ट 2 है। ठीक, अब हमने किया क्या है कि अब हम 30-30 मिनट के लेक्चर डिस्कस कर रहे हैं और लगातार डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं, टाइम बेकार ना करते हुए, क्योंकि टाइम बहुत कम है। 23 सेकंड ऑलरेडी इधर उधर की बातों में बीत गए। कुछ सेकंड और छोड़ता हूँ आपके लिए कि लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष व समाजवादी शब्द जोड़े गए हैं। ए उनतालीसवें संशोधन द्वारा, बी इकतालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, सी बयालीसवें संशोधन द्वारा या फिर डी चौवालीसवें संशोधन के द्वारा। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संशोधन के द्वारा जो है संविधान में धर्मनिरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष नहीं पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था 1976 में। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। थोड़ा जल्दी जल्दी चलना है। निम्नलिखित में से कौन भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? ए मौलिक अधिकार, बी संविधान की प्रस्तावना, सी नौवीं अनुसूची या फिर डी राज्य की नीति के निदेशक तत्व। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संविधान की प्रस्तावना। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? ए बंधुत्व, बी संप्रभु, सी समानता या डी अखंडता। चलिए आपको बार बार बताया गया है कि 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन, संशोधन 1976 के द्वारा संविधान में पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, समाजवाद और अखंडता शब्द को जोड़ा गया था। अब देखिए 1976 में यह तीनों शब्द जोड़े गए थे, तो 75 में कौन सा शब्द नहीं होगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अखंडता शब्द नहीं होगा। ठीक है, चलिए आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सही है। पहला कथन है पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंततोगत्वा उद्देशिका बना। दूसरा है इसकी प्रकृति न्यायोगत नहीं है। तीसरा है इसका संशोधन नहीं किया जा सकता। और चौथा है संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता। चलिए बात कर लेते हैं। देखिए इसमें गलत कथन है ऑप्शन नंबर तीन, इसका संशोधन नहीं किया जा सकता, क्योंकि हमने बार बार पढ़ा है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी पंथ निरपेक्ष अखंडता, यानी कि इसमें संशोधन तो किया जा सकता है। अन्य देखिए, पंडित नेहरू द्वारा तेरह दिसंबर 1946 को जो प्रस्तुत किया गया था ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव, उसे ही प्रस्तावना का रूप या प्रियम्बल के रूप में स्वीकार कर लिया गया। इसकी प्रकृति न्यायोगत नहीं है, यह बात भी सही है, मतलब न्यायालय द्वारा इसे लागू नहीं करवाया जा सकता, ठीक है, कि हाँ भैया उद्देशिका में ऐसा दिया है तो मेरे साथ ऐसा होना चाहिए। नेक्स्ट है, संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द भी नहीं कर सकता है, ठीक। तो अब मेरे ख्याल से इतने लंबे चौड़े एक्सप्लेनेशन की देखिए इसमें सही ऑप्शन है ऑप्शन बी, तीन वाला गलत है, ठीक, तीन इसमें भी है, तीन इसमें भी है, और चौथा चूंकि सही है तो एक दो चार, ठीक है। अब सारी चीज़ें बताई जा चुकी हैं तो एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये केस है, इसमें आता है केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार संविधान की उद्देशिका का उपयोग संविधान के अस्पष्ट क्षेत्रों की व्याख्या करने के लिए किया जा सकता है, ठीक। हाँ, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है उद्देशिका की, लेकिन इसके प्रावधानों का या इसमें जो चीज़ें दी गई हैं उसका उल्लेख जो है संविधान के जो कुछ ऐसे अनुच्छेद होते हैं जो अस्पष्ट होते हैं तो उनकी व्याख्या के लिए ज़रूर किया जा सकता है। ऐसा जो है केशवानंद भारती के मामले में सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्णय दिया गया है, ठीक। बाकी वही चीज़ें हैं जो आपको अभी अभी बताई गई हैं ऊपर। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि संविधान की प्रस्तावना का विधिक स्वरूप क्या है। ए, यह लागू नहीं की, यह लागू किया जा सकता है। बी, यह लागू नहीं किया जा सकता है। सी, विशेष परिस्थितियों में लागू किया जा सकता है। या डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यह लागू नहीं किया जा सकता। अभी भी बताया गया कि यह न्याय योग्य नहीं है, ठीक। यहाँ पे, कहाँ पे, कहाँ पे, एक सेकेंड, ये देखिए, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, ठीक। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था। ए सत्रहवें संशोधन द्वारा, बी चौबीसवें संशोधन द्वारा, सी बयालीसवें संशोधन द्वारा या डी चौवालीसवें संशोधन द्वारा। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखिए अब तक संविधान संशोधन एक बार किया गया है उद्देशिका के संबंध में। कब? बयालीसवें संशोधन, बयालीसवें संशोधन द्वारा। कब हुआ था यह? तो हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। क्या जोड़ा गया था? समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष या सॉरी पंथ निरपेक्ष, कहीं कहीं आपको धर्मनिरपेक्ष भी लिखा मिलेगा तो वह भी सही होगा, ठीक है। और अखंडता, ठीक है, याद रहना चाहिए। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। क्वेश्चन नंबर 18, समाजवादी शब्द उद्देशिका में जोड़ा गया ए बयालीसवें संशोधन द्वारा, बी चौवालीसवें संशोधन द्वारा, सी बावनवें संशोधन द्वारा या डी उपर्युक्त में से किसी के द्वारा नहीं। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बयालीसवें संशोधन द्वारा समाजवादी शब्द, पंथ निरपेक्ष शब्द, बार बार बता रहा हूँ आपको, पंथ निरपेक्ष शब्द और अखंडता शब्द जोड़ा गया था। कब हुआ था यह संशोधन? 1976 में हुआ था और अब तक उद्देशिका में सिर्फ एक बार संशोधन किया गया, ठीक है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन द्वारा लाया गया था? सेम रिपीटेड प्रश्न, सीधे सीधे आंसर बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा। करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित किए गए थे। ए इकतालीसवें संशोधन द्वारा, बी बयालीसवें संशोधन द्वारा, सी तिरालीसवें संशोधन द्वारा या डी चौवालीसवें संशोधन द्वारा। जल्दी बताइए। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी बयालीसवें संशोधन द्वारा। आपको कई बार बताया जा चुका है समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे है ना, यहीं देख लेते हैं। ये देखिए बयालीसवें संशोधन 1976 द्वारा जो है समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, अखंडता, यह तीनों शब्द 1976 में भारतीय संविधान में जोड़े गए थे, ठीक। आइए नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया। देखिए बार बार यही सब प्रश्न आ रहे हैं, 2009, 2008, 2010। मतलब ये नहीं है कि आप जो है अब हाँ भाई चलो ठीक है अनायास ही है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। पूरा कंसंट्रेशन हर प्रश्न पर सेम बनाए रखना है। ऐसा नहीं कि पहली बार, ऐसा मत करिए कि कई बार देख चुके, हर बार ऐसा करिए कि बस पहली बार देख रहे हैं, ठीक है। आइए भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है। ए पच्चीसवें संशोधन द्वारा, बी बयालीसवें संशोधन द्वारा, सी चौवालीसवें संशोधन द्वारा या डी बावनवें संशोधन द्वारा। चलिए इसका सही आंसर बयालीसवें संशोधन द्वारा, ठीक। नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 है। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान, भारत के संविधान के आमुख का लक्ष्य उसके सभी नागरिकों के लिए सुनिश्चित करना है। पहला है कथन कि सामाजिक तथा आर्थिक न्याय, आमुख यानी उद्देशिका, ठीक है। दूसरा विचार तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, तीसरा है अवसर की समता और चौथा है व्यक्ति की प्रतिष्ठा। बताइए, यह जो है लोअर का क्वेश्चन है। अभी आगे देखेंगे तो आईएएस में भी सेम ऐसे ही इसी प्रकार से एक प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। चलिए बताइए कौन सा इसमें सही है, क्या क्या सुनिश्चित किया गया है भारतीय संविधान के उद्देशिका में, क्या क्या लक्ष्य हैं।
चलिए देखिए, तीन तरह का न्याय है, आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक, पता है हम सबको। पांच तरह की स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, उपासना, धर्म और एक स्वतंत्रता और कौन कौन सी है, कितने हो गए हैं? आ? विचार, अभिव्यक्ति दो, विश्वास तीन, धर्म चार, उपासना पांच। ठीक, पांचों तो हो गया भाई। विश्वास, धर्म, ठीक, विश्वास, धर्म, उपासना, विचार और अभिव्यक्ति, यह पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। एक सेकंड, और राजनैतिक तीन प्रकार के न्याय है, ठीक। और इसके अलावा क्या है, इसके अलावा किसकी बात की गई, इसके अलावा व्यक्ति की प्रतिष्ठा की बात की गई है, ठीक है। यानी कि कौन सा सही है इसमें, व्यक्ति की प्रतिष्ठा नहीं, अवसर की समता की बात की गई है और व्यक्ति के प्रतिष्ठा की भी बात की गई है इसके अलावा, ठीक। यानी कि कौन कौन सा ऑप्शन सही होगा, सभी चारों, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। आइए देखिए, यहाँ पे देखिए, देखिए उसके सभी नागरिकों को एक सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, तीन तरह का न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना, यानी कि पांच तरह की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता, ठीक, दो तरह की समानता और व्यक्ति की गरिमा सुनिश्चित करना है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न में के बारे में। इसमें दो प्रश्न, दो वो दिए हुए हैं, स्टेटमेंट दी हुई है, एक कथन और एक कारण, ठीक है। चलिए पहले कारण देखते हैं। कारण एक कह रहा है कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। और कारण बताया जा रहा है कि इसे बयालीसवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न <coughs> लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया। नीचे दो कूट दिया हुआ है और सही कूट का आंसर चुनना है। ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। बी, ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है। सी, ए सही परंतु आर गलत है, या फिर डी, कथन सही परंतु कथन गलत परंतु कारण, यानी कि ए सही परंतु आर गलत है। बताइए जल्दी से। यस ना, सीधे सीधे स्टेटमेंट दिया हुआ है, उसको बयालीसवें संशोधन द्वारा इस प्रकार से चेंज किया गया, यह पूछ रहा है, इसमें कारण यह दे रहा है, तो बताइए अब।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक, यानी कि कथन कारण की सही से व्याख्या कर रहा है और दोनों ही सही है। सॉरी, कारण कथन की सही से व्याख्या कर रहा है। देखिए यहाँ पे एक्सप्लेनेशन देखिए इसका। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, ठीक है। बयालीसवें संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। यहाँ देखिए, यह समाजवादी धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी धर्मनिरपेक्ष दो शब्द आया है, ठीक। यह कब जोड़ा गया? बयालीसवें संशोधन 1976 के द्वारा, ठीक है। बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, हल्का सा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत में ज़्यादा जल्दी तो नहीं हो रहा है, जल्दी हो रहा है तो एडजस्ट करिए और थोड़ा जल्दी चलने का प्रयत्न कीजिए, क्योंकि 30 मिनट में अच्छे खासे प्रश्नों को कवर करना भी आसान नहीं होता, आप सभी जान रहे हैं, ठीक है। और हमारा टारगेट जल्दी से जल्दी पूरे सब्जेक्ट को कवर करके नेक्स्ट सब्जेक्ट की तरफ बढ़ना है। आइए, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है ए प्रजातांत्रिक भारत शब्द से, बी जनता के जनतंत्र शब्दों से, सी जनता के लोकतंत्र शब्दों से, या फिर डी हम भारत के लोग शब्दों से। बहुत आसान है, संविधान का पहला ही उद्देशिका का पहला ही शब्द अगर आपको पता हो तब भी आप कर लेंगे। हम भारत के लोगों द्वारा ही संविधान की प्रस्तावना शुरू होती, इसीलिए यहाँ पर लौकिक सार्वभौमिकता है, ठीक है। एक्सप्लेनेशन देखिए जरूर इसका। लौकिक सार्वभौमिकता का अर्थ पता चलेगा, जनता सर्वशक्तिमान है और और किसी बाह्य सत्ता के अधीन नहीं है, ठीक। यह अर्थ होता है लौकिक सार्वभौमिकता का, ठीक है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हम भारत के लोग, we the people of India शब्दों का प्रयोग भारत के संविधान में कहाँ किया गया है? ए नीति निदेशक सिद्धांत, बी मौलिक अधिकार, सी नागरिकता, या फिर डी संविधान की प्रस्तावना। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी संविधान की प्रस्तावना। आइए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की। यहाँ पूछा जा रहा है कि सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव हैं, यह सिद्धांत कहाँ, यह सिद्धांत जाना जाता है? ए सार्वभौमिकता, बी समष्टिवाद, सी समाजवाद, डी अंतःक्रियावाद। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से माना हुआ, यह सार्वभौमिकतावाद के नाम से या सार्वभौमिकता का सिद्धांत है। आइए बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की।
देखिए, सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से मानव है, यह सिद्धांत सार्वभौमिकतावाद के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी व्यक्तियों को उनके मानव अधिकार समान रूप से बिना किसी विशेष, बिना किसी विभेद के उपलब्ध होने चाहिए। ठीक है, यही सार्वभौमिकता का सिद्धांत है। ठीक, जो है सभी के लिए है, समान रूप से है। आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 28। इसमें पूछा जा रहा है कि भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है। ठीक है, कट गया है यहाँ पे। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है। ए, भारत में अनेक धर्म है। बी, भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है। सी, धर्मानुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है। या फिर डी, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। जल्दी करिए। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। यही जो है भारत के संदर्भ में धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष का सही अर्थ है। एक्सप्लेनेशन देखें क्या, आइए देखते हैं। देखिए, भारत के पंथ निरपेक्ष या धर्मनिरपेक्ष राज्य होने का सही भाव यह है कि भारत का भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। तदनुसार सभी धर्मों को राज्य द्वारा समान प्रश्रय अपेक्षित है। ठीक, लास्ट लाइन का अर्थ यही है कि भारत अगर कोई राज्य जो है किसी धर्म को आश्रय देता है तो सभी धर्मों को उसे समान रूप से आश्रय देना होगा, न कि किसी एक धर्म को। ठीक है, आइए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में उद, भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है। ठीक, उद्देशिका में नहीं है। ए समाजवादी, बी पंथ निरपेक्ष, सी प्रभुता संपन्न या फिर डी लोक कल्याण। जल्दी कीजिए, टाइम देखिए काफ़ी ज़्यादा हो जा रहा है। कम से कम उद्देशिका वाला चैप्टर तो हो ही जाना चाहिए ना। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी लोक कल्याण के बारे में अभी तक हमने पूरी पूरी उद्देशिका पढ़ डाली, लेकिन कहीं पर भी इस शब्द का यानी कि ऑप्शन नंबर डी का लोक कल्याण का कहीं पर भी उल्लेख नहीं मिला है। ठीक है, आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। थोड़ा सा एरर हो गया है, क्या लग रहा है। हम्म, एक सेकंड रुकिए तो। हाँ, आइए चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में।
यह है क्वेश्चन नंबर थर्टी। यहाँ पूछ रहे हैं कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है। देखिए कहे ना आईएएस में आया था यह प्रश्न। देखिए आईएएस के 2017 में और पीसीएस मेंस के 2008 में यह प्रश्न आया, यानी कि सभी तरह के प्रश्नों को करिए आप लोग, यह नहीं कि यह सरल है यह कठिन है। आइए, ऑप्शन ए है विचार की स्वतंत्रता, ऑप्शन सी है विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता, ऑप्शन सी है विश्वास की स्वतंत्रता और ऑप्शन डी है आर्थिक स्वतंत्रता। तो बताइए किस प्रकार की स्वतंत्रता का वर्णन नहीं किया गया है। अरे यार <laughs> चलिए देखिए, बार बार आपको बताया गया है कि तीन तरह के न्याय है, आर्थिक, सामाजिक और राजनैतिक न्याय है। पांच तरह की स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता है, और दो तरह की समानता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता का वर्णन है। ठीक, यह गड़बड़ हो गई नहीं, इस प्रश्न को करने में बड़ा मजा आता है आप लोगों को भी। आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित नहीं है? ए सामाजिक न्याय, बी आर्थिक न्याय, सी राजनीतिक न्याय या डी धार्मिक न्याय। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, धार्मिक न्याय की बात संविधान में नहीं की गई। संविधान में तीन तरह का न्याय, सामाजिक न्याय, राजनीतिक न्याय और आर्थिक न्याय की बात की गई, और पांच प्रकार की स्वतंत्रता, दो प्रकार की समानता और एक प्रकार के बंधुत्व की बात या भ्रातृत्व की बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? ए समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। बी उक्त शब्द 1977 के संशोधन द्वारा जोड़े गए। सी उक्त शब्द 1985 के संशोधन द्वारा जोड़े गए, या फिर डी उक्त शब्द संविधान की प्रस्तावना के अंग नहीं है। हर जगह इन्हीं शब्दों की बात हो रही है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए ही। ठीक, यह उन्नीस सौ छिहत्तर, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में शामिल हुए थे। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। ठीक है, अखंडता। अरे भाई आप लोग स्मार्ट हो गए हैं अब। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? ए मूल अधिकार, बी राज्य की नीति के निदेशक तत्व, सी उद्देशिका या फिर डी संवैधानिक उपचारों का अधिकार। कई जगह कई बार पूछा गया है यह प्रश्न। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका को जो है संविधान की आत्मा कहा जाता है। हाँ, यही क्वेश्चन अगर भीमराव अंबेडकर के उससे पूछी जाए, व्यू से पूछी जाए, तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार को संविधान की आत्मा इन्होंने कहा था। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे बताया भी गया है। देखिए भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। के एम मुंशी ने इसे राजनीतिक जन्मपत्री या पॉलिटिकल होरोस्कोप कहा है। सुभाष कश्यप ने कहा है कि संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा है, और प्रस्तावना आधारशिला है तो संविधान उस पर खड़ी अट्टालिका है। ठीक, देखिए यहाँ पे भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा और हृदय कहा है। अतः यदि भीमराव अंबेडकर के संदर्भ में यह प्रश्न आए तो इसका उत्तर विकल्प डी यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार होगा। लेकिन तब जब भीमराव अंबेडकर स्पष्ट रूप से उल्लिखित हो या अंबेडकर उल्लिखित हो, ठीक है, अन्यथा उद्देश्य ही, उद्देशिका ही इसका सही आंसर होगा। आइए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है? A Jawaharlal Nehru, B Vallabh Bhai Patel, C B R Ambedkar या डी के एम मुंशी अथवा ई महात्मा गांधी। चलिए इसका सही आंसर है option D K M Munshi. ठीक है, के एम मुंशी ने जो है उद्देशिका को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली भी कहा है, साथ ही साथ राजनीतिक जन्म पत्री भी या पॉलिटिकल होरोस्कोप भी के एम मुंशी ने कहा है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की कि संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? A B R Ambedkar, B Mahatma Gandhi, C Deendayal Upadhyay या डी मोहम्मद अली जिन्ना। आइए इसका सही आंसर है option number A, B R Ambedkar ने संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है। ठीक है, थोड़ा इसका बात कर लेते हैं एक्सप्लेनेशन की, एक आध चीजें जो पीछे बात हुई है उनके बारे में रिवीजन हो जाएगा। देखिए बी आर अंबेडकर ने भारतीय संविधान को एक पवित्र दस्तावेज कहा है। 29 अगस्त 1947 को संविधान सभा ने बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में 7 सदस्यीय प्रारूप समिति का गठन किया था। प्रश्न ऐसा था वो वाला कि बी आर अंबेडकर के अलावा अन्य कितने सदस्य थे, तब हमने बताया था 6, ठीक, लेकिन बी आर अंबेडकर सहित जो है 7 सदस्य थे प्रारूप समिति में। कौन कौन थे जाइए देखिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 36 कि किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? A Berubari, B Sajjan Singh, C Golaknath या डी केशवानंद भारती। आइए ये इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, इस बात के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम, इस शब्द पर ध्यान दीजिए, ठीक, सर्वप्रथम घोषित किया था कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है बेरूबारी वाद में। एक्सप्लेनेशन भी जरूर देखिए। देखिए इन री बेरूबारी यूनियन 1960 का यह वाद था बेरूबारी वाला, ठीक, के बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका या प्रस्तावना संविधान का अंग नहीं है, किंतु केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य कब का यह वाद है? तो 1973 का यह वाद है। ठीक है, इस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने उपयुक्त निर्णय को पलटते हुए उद्देशिका यानी प्रस्तावना को संविधान का भाग मान लिया है। ठीक है, यानी कि अब यह संविधान का भाग है। थोड़ा इस नोट पर भी ध्यान दीजिए, अन्य मित्रों को भी जोड़िए भाई। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है कि निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? ए यूनियन बना, यूनियन ऑफ इंडिया बनाम D doctor Kohli, B Banarsi Das बनाम स्टेट ऑफ यूपी, सी बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, या फिर डी मलक सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब। जल्दी कीजिए जल्दी, नया केस मिल गया ना। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के बाद में उच्चतम न्यायालय ने उद्देशिका को संविधान का भाग माना था। आइए इस केस के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं थोड़ी सी, यह एक्सप्लेनेशन में ही मिल जाएगा हमको। देखिए बोम्मई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में उच्चतम न्यायालय ने उद्देशिका संविधान, उच्चतम न्यायालय ने कहा कि उद्देशिका संविधान का अभिन्न अंग है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में भी बहुमत से दिए गए निर्णय में उद्देशिका को संविधान का भाग माना गया। ठीक, याद रहेगा ना, बोम्मई बनाम state of India union of India, ठीक, और केशवानंद भारती, दोनों में से कोई एक ना रहे, दोनों रहेगा तो केशवानंद भारती आपको टिक करना, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की कि निम्नलिखित विवादों में से किस में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? ए बेरुबारी विवाद, बेरुबारी विवाद, ए बी ए के गोपालन विवाद, सी प्रीवी पर्स विवाद, या फिर डी केशवानंद भारती। ठीक, देखिए यहाँ पे वही बात आ गई ना, दोनों आ गया ना, केशवानंद भारती और बेरुबारी। ठीक, तो सही आंसर कौन सा होगा? सही आंसर केशवानंद भारती होगा। ठीक, यहाँ देखिए केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य 1973 के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया। सर्वोच्च न्यायालय के शब्दों में कि हमारे संविधान का प्रसाद उद्देशिका में वर्णित बुनियादी तत्वों पर खड़ा है, यदि इनमें से किसी भी तत्व को हटा दिया जाए तो सारा ढांचा ही ढह जाएगा, अर्थात संविधान वही नहीं रह जाएगा, अर्थात अपने व्यक्तित्व अर्थात अपना व्यक्तित्व और पहचान भी संविधान खो सकता है अगर उद्देशिका को हटाया जाए। वैसे ये स्टेटमेंट आप अपने मेंस के आंसर में भी कोट कर सकते हैं सीधे सीधे।
आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। बस जरा सा है, यही 43 क्वेश्चन है, 39 पे हम लोग है ही है, ठीक है। भारत ये पूरा खत्म हो जाए ज़्यादा बेटर है ना, इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर से ही शुरुआत होगी। तो देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या की गई है। ए मूल अधिकारों के अध्याय में, बी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अध्याय में, सी मूल अधिकारों राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों एवं मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में, सी सॉरी डी संविधान के पाठ में कहीं नहीं। जल्दी कीजिए, जल्दी। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सिद्धांतों और मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों और उद्देश्यों की बात की गई है उनकी रूपरेखा दी गई है, ठीक है, या उनकी व्याख्या की गई है, ठीक। आइए, एक्सप्लेनेशन वैसे अब देखने की जरूरत नहीं है, फिर भी बात कर लेते हैं। देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करती है। संविधान का मुख्य उद्देश्य भारतीय जनता को सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय, विचार, मत, विश्वास, धर्म और उपासना उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता का अधिकार दिलाना है। व्यक्ति का उसका उत्कर्ष कहीं संपूर्ण राष्ट्र के उत्कर्ष में बाधक न बन जाए, इसीलिए संविधान में बंधुत्व की भावना पर भी बल दिया गया है। इस प्रकार प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी व्याख्या संविधान में आगे मूल अधिकारों, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों और मौलिक कर्तव्य के अध्याय में दी गई, दी गई या की गई है, ठीक। आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40 की। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? ए मौलिक अधिकार, बी संविधान की प्रस्तावना, सी राज्य के नीति निर्देशक तत्व, डी संसद। जल्दी कीजिए, टाइम बीत रहा है भाई। चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संविधान की प्रस्तावना, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं कि भारत के संविधान में उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन है ए दो, बी तीन, सी एक, डी चार। कई बार बात हुई है। तीन तरह का न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। पांच तरह की स्वतंत्रता, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। दो तरह की समानता, कौन कौन सी बताइए? अवसर और प्रतिष्ठा, ठीक, दो तरह की समानता।
एक प्रकार का बंधित्व या भ्रातृत्व, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं, यही सब दिया हुआ है जो इसमें बताया गया, क्या कम ही दिया है, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? ए उद्देशिका और मूल अधिकार, बी उद्देशिका और राज्य की नीति के निदेशक तत्व, सी मूल अधिकार और राज्य की नीति के निदेशक तत्व, डी उपर्युक्त में से किसी में नहीं। जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए। चलिए इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उद्देशिका और राज्य के नीति निदेशक तत्व, अनुच्छेद 39 ए में बात की गई, ठीक। वहां हम चलेंगे जब डीपीएसपी के बारे में चर्चा करेंगे तो इसे जरूर देखेंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है 43। यहाँ पूछा जा रहा है कि न्यायालय में संविधान में दिया गया आमुख, आमुख यानी कि उद्देशिका, ठीक, आमुख मतलब उद्देशिका को ही आमुख कहते हैं और उसी को ही प्रस्तावना भी कहते हैं, ठीक है, याद रहेगा ना, प्रस्तावना या उद्देशिका, ठीक है, इस या फिर आमुख। तो न्यायालय में लागू नहीं होती। दूसरा कथन है कि महत्वपूर्ण और उसकी उपयोग, महत्वपूर्ण है और उसकी उपयोगिता है। कथन तीन है कि शासन करने के उद्देश्यों को उल्लिखित करता है। और कथन चार है कि संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में सहायता करता है। आप कूट से आंसर को चुनना है। कूट है ए एक और दो, बी दो और तीन। जब तक मैं पढ़ रहा हूँ तब तक आप ऊपर देखिए ना भाई, कहाँ यहाँ परेशान है। सी एक दो तीन, डी दो तीन चार। देख लिए कि नहीं देखे अभी तक आप लोग? चलिए आइए बात करते हैं, ठीक है। देखिए यह भी सही है, महत्वपूर्ण भी है और इसकी उपयोगिता भी है, शासन करने के उद्देश्यों को भी उल्लिखित करता है और संविधान के कानूनी अर्थ निर्णय में भी सहायता करता है, यानी कि कोई भी इसमें सही नहीं, गलत प्रश्न आ गया था यह, ठीक है। देखिए भारतीय संविधान के आमुख को ही उद्देशिका कहा गया, ठीक है। इसमें से आप जो मैक्सिमम आंसर सही हो ना उसको टिक कर सकते हो। वैसे ऐसे प्रश्न जब भी पेपर में आए तो ठीक, चाहे इसे चाहे इसे, दोनों में से कोई भी सेलेक्ट करते सही होता है आंसर आपका, ठीक है। देखिए भारतीय संविधान के आमुख को ही उद्देशिका कहा गया है। प्रश्न में उद्देशिका संबंधी सभी चारों कथन सत्य है, परंतु किसी भी विकल्प में सभी कथन सम्मिलित नहीं है। यह भी ध्यातव्य है कि कोई भी विकल्प अनन्य नहीं है, अर्थात किसी भी विकल्प में केवल विशेषण स्रोत पर, केवल जो है विशेषण स्रोत पर नहीं लगा है, इसीलिए हम उस विकल्प का चयन कर सकते हैं जिसमें अधिकतम कथन शामिल किए गए हों, ठीक। इसीलिए सी और डी दोनों में से किसी को भी चयन किया जा सकता है, यही चीज़ बताया गया है, कुछ खास नहीं है, पहले मतलब फर्जी में पढ़ रहे थे भाई। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की, और आज के इस लेक्चर में के आखिरी प्रश्न के बारे में। इसी के साथ उद्देशिका का चैप्टर समाप्त हो जाएगा, ठीक।
और चैप्टर समाप्त होते होते लाइक सब्सक्राइब भी करते चलिए, साथ ही साथ अन्य मित्रों के साथ शेयर भी। पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन सा, कौन सही है? ए, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत नहीं है। बी, देश में सामाजिक समानता पहले से ही विद्यमान थी। सी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। बहुत आसान है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सामाजिक समानता संविधान में प्रत्याभूत है। आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं, समझ में आ जाएगा। देखिए, संविधान के अनुच्छेद 14 से 18 तक प्रदत्त समता के अधिकार के विभिन्न प्रावधानों के तहत सामाजिक समानता प्रत्याभूत की गई है। प्रस्तावना में भी सामाजिक न्याय प्राप्त करने की बात कही गई है। इसी के साथ इस लेक्चर का अंत होता है और फिर नेक्स्ट चैप्टर हमारा आएगा शासन प्रणाली के बारे में। ठीक है, इसमें भी कुछ प्रश्न है, उन पे चर्चा करते हुए सीधे निकल जाएंगे हम अनुच्छेद एक की तरफ। ठीक, तो चलिए फिलहाल के लिए धन्यवाद आप सभी का। Thank you, thank you very much for discussion.